इस वक्त की बड़ी खबर जोजावर से आ रही है, जहां जोजावर में मृतक श्रवण सिंह पिता सवाई सिंह निवासी गोलकी, जिनका नौ फरवरी सिरियारी थाना में एफ I R की, लेकिन पुलिस प्रशासन ने चौदह फरवरी दो हज़ार तेईस तक अपनी मिलीभगत से कोई कार्रवाई नहीं की और चौदह फरवरी को राष्ट्रीय रावत राजपूत समाज ने जोजावर में धरना प्रदर्शन किया, जिसमें ए एस I Prahlad Singh का स्टेटमेंट था कि पुलिस चार दिन के अंदर श्रवण सिंह को ढूंढ कर निकालेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पंद्रह फरवरी को ग्रामीणों के सहयोग से श्रवण सिंह को घने जंगलों में सात पालिया जाम्बू माता मंदिर से दो किलोमीटर दूर श्रवण सिंह की गाड़ी मिली। ग्रामीणों ने तुरंत पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने श्रवण सिंह की गाड़ी थाने ले जाने की बात कही, लेकिन ग्रामीणों ने कहा कि अगर श्रवण सिंह की गाड़ी मिली है तो श्रवण सिंह भी मिलेगा। पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस की रात पुलिस प्रशासन और ग्रामीणों ने रात को रेकी की। सोलह फरवरी सुबह करीब छह बजे से तीन सौ लोग से ज्यादा जंगल में ढूंढने लगे। दोपहर को करीब दो बजे श्रवण सिंह का शव एक पेड़ पर लटकता हुआ मिला, जिसमें पुलिस प्रशासन भी मौके पर थे, जिसमें शव के पैर घुटने जमीन पर टिके हुए थे, जिसमें रावत राजपूत समाज व छत्तीस कौम के लोगों ने धरना प्रदर्शन किया। लेकिन मारवाड़ विधानसभा क्षेत्र का विधायक सत्रह फरवरी तक धरना प्रदर्शन में शामिल नहीं हुआ। लेकिन सत्रह फरवरी को रात में करीब साढ़े ग्यारह बजे पुलिस प्रशासन से रात में छुप छाप के मुलाकात की। अठारह फरवरी को सुबह धरना प्रदर्शन में आकर विधायक खुशवीर सिंह अपने आप फांसी लगाकर मरने की बात कही और रावत राजपूत समाज को दावे के साथ कहा कि खुशवीर सिंह के जीवित होने तक राजनीति नहीं करने देगा, लेकिन श्रवण सिंह के हत्यारे को पकड़ने के लिए कोई बात नहीं की। कमेटी में शामिल हुए लक्ष्मण सिंह, मगर विकास बोर्ड के चेयरमैन शंकर सिंह, विधायक ब्यावरा, S D M Marwar, D Y S P Sojat Mrityunjay Mishra व शंकर सिंह विधायक ब्यावरा, S D M Marwar, D Y S P Sojat Mrityunjay Mishra व पुलिस अतिरिक्त अधीक्षक पाली भी शामिल थे, जिसमें निर्णय लिया गया कि एस एच ओ सिरियारी हमीर सिंह को तुरंत प्रभाव से सस्पेंड करने की बात कही और श्रवण सिंह के हत्यारे महावीर सिंह को चार दिन के अंदर पकड़ कर लाने का निर्णय लिया गया। साथ ही मृतक श्रवण सिंह के परिवार को पंद्रह लाख रुपए की सहायता राशि देने की बात कही और भामाशाहों ने ग्यारह लाख रुपए की सहायता राशि देने की बात कही। लेकिन आज दिनांक तक यानी पच्चीस फरवरी दो हज़ार तेईस, लेकिन पुलिस प्रशासन ने कोई जवाब नहीं दिया। संवाददाता सुखदेव सिंह चौहान के साथ सोजा।